नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel Invest World में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे इन्वेस्टर्स के बारे में जो अपनी इन्वेस्टमेंट को लेके एग्रेसिव हैं, जो एग्रेसिव इन्वेस्टर हैं, जो कि यहाँ पर अच्छा खासा रिस्क लेकर अपनी इन्वेस्टमेंट को करना चाहते हैं और साथ ही साथ फ्यूचर में एक अच्छी खासी रकम यहाँ से बनाना चाहते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मात्र दो हज़ार रुपये की एसआईपी की। जी हाँ दोस्तों, कैसे आप दो हज़ार रुपये की एसआईपी से फ्यूचर में एक करोड़ डेढ़ करोड़ से भी ज़्यादा की रकम यहाँ से बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, देखिए दोस्तों वीडियो को आप बहुत ही ध्यान से देखिएगा और अंत तक हमारे साथ बने रहिएगा। इस वीडियो का पर्पस बनाने का यही है कि आपको इस इन्वेस्टमेंट प्लान को काफ़ी आसान और सरल भाषा में समझाया जा सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अपनी इस वीडियो को। देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर दो mutual fund का पूरा एक एनालिसिस करेंगे। तो हम यहाँ पर जो हमारा पहला mutual fund है वो हम यहाँ पर लेकर चलेंगे, जो कि रहेगा S B I small cap fund. देखिए दोस्तों अगर हम यहाँ पर बात करें इसके थोड़े एनालिसिस की, तो सबसे पहले अगर हम यहाँ पर बात करें इसके एयूएम की, तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है पच्चीस हज़ार चार सौ पैंतीस करोड़ रुपए का। बात करें अगर इसके एक्सपेंस रेशियो की, तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है 0.69% का। बात करें अगर मिनिमम इन्वेस्टमेंट की, मिनिमम एसआईपी इन्वेस्टमेंट की, तो आप पाँच सौ रुपये से इस mutual fund में अपनी इन्वेस्टमेंट एसआईपी की जर्नी को शुरू कर सकते हैं। वैल्यू रिसर्च रेटिंग के हिसाब से ये mutual fund हमें थ्री स्टार रेटिंग वाला यहाँ पर देखने को मिलता है। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें इस mutual fund के मार्केट कैप की, तो यहाँ पर जो हमें मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट है, एक स्मॉल कैप कैटेगरी का फंड है, तो यहाँ पर हमें मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट स्मॉल कैप में देखने को मिलेगा, जो कि रहेगा 86.27% का। बात करें अगर मिड कैप की, तो यहाँ पर हमें इन्वेस्टमेंट देखने को मिलेगा 6.75% का। देखिए लार्ज कैप में हमें यहाँ पर कोई भी इन्वेस्टमेंट देखने को नहीं मिलता है। रिस्कोमीटर के हिसाब से वेरी हाई रिस्क कैटेगरी में हमें ये mutual fund यहाँ पर देखने को मिलता है। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें इस mutual fund के पास्ट के रिटर्न्स के बारे में, देखिए अगर हम सबसे पहले यहाँ पर बात करें पास्ट के थ्री ईयर रिटर्न्स की, तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं 25.91% के। बात करें अगर फाइव ईयर रिटर्न्स की, तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं 25.65% के। वहीं अगर हम बात करें ऑल ओवर रिटर्न्स के बारे में, तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं 25.97% के। काफ़ी बढ़िया हमें यहाँ पर इस mutual fund के एक ऑल ओवर रिटर्न्स देखने को मिलते हैं। दोस्तों ये था इस mutual fund का एक एनालिसिस। अब यहाँ पर बात करते हैं अपने दूसरे mutual fund के बारे में, जो कि हम यहाँ पर लेकर चलेंगे Nippon India Small cap fund. देखिए अगर हम यहाँ पर बात करें इसके भी ए यू एम की, तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है four five seven four nine C R का। बात करें अगर इसके भी एक्सपेंस रेशो की, तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है zero point seven nine percent. बात करें अगर मिनिमम SIP इन्वेस्टमेंट की, तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है मात्र सौ रुपये की। अगर यहाँ पर बात करें वैल्यू रिसर्च रेटिंग के हिसाब से, तो ये mutual fund four star rating वाला हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें इस mutual fund के भी मार्केट कैप की, तो मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट हमें स्मॉल कैप में देखने को मिलता है, जो कि रहेगा sixty eight point three eight percent का। बात करें अगर मिड कैप की, तो यहाँ पर हमें इन्वेस्टमेंट देखने को मिलता है fourteen point five one percent का। वहीं अगर हम बात करें लार्ज कैप की, तो यहाँ पर हमें इन्वेस्टमेंट देखने को मिलता है thirteen point zero five percent का। देखिए दोस्तों, रिस्कोमीटर के हिसाब से ये mutual fund भी हमें वेरी हाई रिस्क कैटेगरी में देखने को मिलता है। वहीं अगर हम बात करें इस mutual fund के भी पास्ट के रिटर्न्स के बारे में, तो अगर हम बात करें पास्ट के थ्री ईयर रिटर्न्स की, तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं thirty five point eight seven percent के। वहीं अगर हम बात करें फाइव ईयर रिटर्न्स की, तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं thirty point four seven percent के। वहीं अगर हम बात करें इस mutual fund के एक ऑल ओवर रिटर्न्स के बारे में, तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं twenty six point eight eight percent के। काफ़ी बड़े हमें यहाँ पर इस mutual fund के भी एक ऑल ओवर रिटर्न्स देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों ये था इन दोनों ही mutual fund का एक एनालिसिस। अगर हम सबसे पहले यहाँ पर बात करें फंड साइज़ की, तो देखिए किसी भी mutual fund का फंड साइज़ हमें ये बताता है कि लोगों द्वारा अभी तक उस mutual fund में कितना पैसा इन्वेस्ट किया जा चुका है। वहीं अगर हम बात करें एक्सपेंस रेशियो की, तो ये एक एनुअली मेंटेनेंस चार्ज होता है जो किसी भी फंड मैनेजर द्वारा उस फंड को मैनेज करने के लिए लिया जाता है। ये जितना कम रहेगा उतना फ़ायदा आपको उस mutual fund में होगा। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें इन कैटेगरीज की, तो देखिए सेबी द्वारा निर्धारित नियमों के अनुसार मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से जिन कंपनीज की रैंकिंग वन से लेकर हंड्रेड तक होती है वो सभी जो है लार्ज कैप कैटेगरी में आती हैं, और जिन कंपनीज की रैंकिंग वन जीरो वन से लेकर टू फिफ्टी तक होती है वो सभी जो है मिड कैप कैटेगरी में आती हैं, और जिन कंपनीज की रैंकिंग टू फाइव वन से लेकर फाइव हंड्रेड तक होती है वो सभी जो है स्मॉल कैप कैटेगरी में आती हैं। दोस्तों अब बात करते हैं यहाँ पर इन्वेस्टमेंट की, कि अगर आप एक दो हज़ार रुपये की SIP इन mutual funds में इन्वेस्ट करते हैं तो फ्यूचर में आपके लिए कितनी बढ़िया परफॉर्मेंस ये दोनों ही mutual funds दे सकते हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ पर SIP का अमाउंट हम ले लेंगे, जो कि हम यहाँ पर लेकर चलेंगे दो हज़ार रुपये प्रति महीना। बात करें अगर रिटर्न्स की, तो हम यहाँ पर बीस परसेंट के इन दोनों ही mutual funds के एक एवरेज रिटर्न लेकर चलेंगे। देखिए एवरेज रिटर्न मैं यहाँ पर कमी लेकर चल रहा हूँ, mutual funds में रिटर्न्स की कोई गारंटी नहीं है, पास्ट के रिटर्न्स हमें कभी भी फ्यूचर के रिटर्न्स की कोई गारंटी नहीं देते, इसीलिए मैं यहाँ पर रिटर्न्स थोड़े कमी लेकर चल रहा हूँ। अब बात करते हैं यहाँ पर ड्यूरेशन की। देखिए पहली ड्यूरेशन हम यहाँ पर लेकर चलेंगे फिफ्टीन ईयर्स की, तो जो यहाँ पर आपका अमाउंट इन्वेस्ट होगा इन पंद्रह सालों में, वो यहाँ पर इन्वेस्ट होगा थ्री पॉइंट सिक्स लाख का, और जो फाइनल वैल्यू आपको देखने को मिलेगी वो यहाँ पर देखने को मिलेगी twenty two point six nine lakh की। अगर ड्यूरेशन को आप थोड़ा बढ़ा दें, ड्यूरेशन आप यहाँ पर ट्वेंटी ईयर्स की कर लें, तो जो यहाँ पर आपका अमाउंट इन्वेस्ट होगा वो इन्वेस्ट होगा 4.8 लाख का, और जो फाइनल वैल्यू आपके पैसे की बनेगी वो यहाँ पर बनेगी 63.23 लाख की। अगर ड्यूरेशन को आप थोड़ा और बढ़ा दें, ड्यूरेशन आप यहाँ पर 25 इयर्स की कर लें, तो जो यहाँ पर आपका अमाउंट इन्वेस्ट होगा वो यहाँ पर इन्वेस्ट होगा 6 लाख रुपए का, और जो फाइनल वैल्यू आपको देखने को मिलेगी वो यहाँ पर देखने को मिलेगी 1.73 CR की। एक करोड़ सत्तर लाख रुपए से भी ज़्यादा की अमाउंट आपको यहाँ पर देखने को मिल सकती है मात्र दो हज़ार रुपये की SIP से। देखिए दोस्तों, यही खासियत होती है कंपाउंडिंग की और यही ताकत है लॉन्ग टाइम इन्वेस्टमेंट की। अगर आप अपने पैसे को एक लॉन्ग टाइम के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो फ्यूचर में आपको एक बैलेंस में रिटर्न्स भी मिलेंगे और एक अच्छ-, एक अच्छी खासी रकम आप यहाँ से बना सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प हुई होगी, वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रही होगी। देखिए दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे, हमारा काम अच्छा लगे तो हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप लोगों का भी कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है, किस तरह कोई पोर्टफोलियो एनालिसिस है जो कि आप हमारे चैनल पर चाहते हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बाकी दोस्तों ये कोई रिकमेंडेशन वीडियो नहीं है, एजुकेशनल पर्पस वीडियो आपके लिए बनाई गई है। किसी भी तरह की इन्वेस्टमेंट से जुड़ी हुई एडवाइस ये वीडियो नहीं देता है। बाकी दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।